दोस्तों, Cooking with NAYAK चैनल में आप सभी को स्वागत है। आज का रेसिपी जो है बहुत ही बढ़िया और यूनिक है, पूरा वीआईपी है रेसिपी। आप घर में कोई पार्टी हो गया, वो भी आपका बर्थडे पार्टी हो गया, कोई भी गेस्ट आए तो ये रेसिपी आप ज़बरदस्त से बना के आप ट्राई कीजिए, बहुत ही बढ़िया होगा। चलिए शुरू करते हैं आज के रेसिपी। इधर देखिए पनीर जो कट कर लिया हूँ, पूरा छोटा छोटा पीसेस में आप देख रहे हैं कितना छोटा है। सेम साइज में आपको टमाटर भी इस तरह से कट कर लेना है, कैप्सिकम भी आपको इस तरह से कट कर लेना है और ऑनियन को पूरा जितना है ना पूरा स्मॉल डाइस में इस तरह से कट कर लेना है। अब हम आपको बना के दिखाऊंगा जो पनीर जो मैरिनेट करने का किस तरीका से आपको मैरिनेट करना है, किस तरीका से। इधर देखिए हम कश्मीरी चिली पाउडर का यूज़ किया हूँ, आप कश्मीरी चिली पाउडर यूज़ कीजिए, उसका कलर भी बहुत अच्छा आता है। इधर थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और थोड़ा ब्लैक सॉल्ट और थोड़ा आपका जिंजर गार्लिक पेस्ट इसमें यूज़ करना है, छोटा टेबल स्पून है वन टेबल स्पून करीब। अब इसमें जर आपका यूज़ करेंगे मस्टर्ड ऑयल और एक नींबू का जो रस होता है पूरा इसमें डाल देना है। पूरा नींबू का जो स्लाइस कट करके डालना है और उसमें आपको ध्यान रखना है जैसे नींबू का आपका सीड नहीं जाना चाहिए। और इसमें थोड़ा सा आपका ऐड करना है कि आपका चाट मसाला ऐड करने के बाद में आपको इस तरह से मैरिनेट कर लेना है। मैरिनेट करने के बाद में कम से कम आपको थर्टी मिनट तक आपको इस तरह से रख देना है, जो मसाला थोड़ा अच्छा तरीका से मैरिनेट हो जाए। अब हम आपको इसका मसाला बना कर दिखाऊंगा किस तरह से इसका मसाला बनाना है। इधर देखिए हम जो कर्ड है इसको हैंग कर लिया हूँ, देखिए पूरा हैंग कर्ड है। अब इसमें डालेंगे one tablespoon ginger garlic paste, थोड़ा दो टाइप का नमक डालेंगे इसमें। अब इसमें डालेंगे आपको थोड़ा चाट मसाला और थोड़ा भुना हुआ जो जीरा पाउडर इसमें ऐड करेंगे। अब इस साइड में देखिए कश्मीरी चिली पाउडर का इधर हम यूज़ किया हूँ थ्री टेबल स्पून, ठीक है। अब इसमें क्या करेंगे ना, मस्टर्ड ऑयल का फोर टेबल स्पून हम इधर यूज़ करूँगा और इसको आपको हाथ में अच्छा तरीका से मैरिनेट करना है, ठीक है। हाथ से ही आप कीजिए, बहुत ही अच्छा होगा और इसका कलर बहुत बढ़िया होगा। इस तरह से आपको मैरिनेट कर लेना है। अच्छा तरीके का मैरिनेट होने का बाद में अब इसको क्या करेंगे, पूरा जो कर्ड है इसका साथ में अच्छा तरीका से मैरिनेट कर लेंगे। जब मैरिनेट करेंगे ना आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया है और इसको खाने के लिए बहुत ही बढ़िया टेस्ट लगता और बहुत ही अच्छा है। आप कलर देख सकते होंगे कितना बढ़िया है, एकदम लाजवाब है। आप एक बार ज़रूर घर में ट्राई कीजिए, बहुत ही चटपटा है, बहुत ही बढ़िया है और यूनिक रेसिपी है। अब इसमें क्या करेंगे, जो पनीर छोटा छोटा पीसेस में कट किया हूँ अब इसको इसमें ऐड कर लेना है और अच्छा तरीका से इसको क्या करना है, मिल मैरिनेट कर लेना है। मैरिनेट करने का बाद अब इसके कम से कम आधा घंटा तक आप इसको फ्रिज में रख दीजिए, बा ऐसा रख दीजिए कोई साइड में। उसका बाद ही इसको जो आपको रोस्ट करना है या पैन में आपको इसको इस तरह से रोस्ट करना हम किस तरह दिखाऊंगा आपको। अब जो कटा हुआ वेजिटेबल्स को इसमें भी साइड में अच्छा तरीका से मैरिनेट कर लेंगे। अब पनीर का जो साइज है कितना छोटा छोटा आप देख सक रहे होंगे, पूरा मसाला में देखिए लटपट हो चुका है। अब आपको टूथपिक लेना है। टूथपिक में पहले आपको क्या करना है ना, स्मॉल डाइस का कैप्सिकम आपको इस तरह से डाल देना है। देखिए कैप्सिकम को पूरा जो है इसमें डालना है। फिर आपको क्या करना है ना, पनीर इस टाइप का डालना है, पूरा बराबर आपका कटिंग होना चाहिए। बीच में आप कैप्सिकम भी दे सकते हैं, टमाटर दे सकते हैं, टमाटर भी आप ऐड कर सकते हैं। फिर ऊपर से आपको क्या करना है ना, एक ऑनियन जो है आपको इस तरह से दे देना है और आपको इसमें क्या करना है, आपको ऊपर से एक और ऑनियन डाल देना है। देखिए कितना छोटा और बहुत ही बढ़िया देखिए स्नैक्स बनकर रेडी है। अब ये चारों तरफ से इसको देखिए मसाला भरपूर लगा देंगे, ठीक है। आप जितना मसाला लगाएंगे और पैन फ्राई जब करेंगे ना, आप चारों तरफ से मसाला होगा और ये खाने के लिए बहुत ही बढ़िया है। इसको बोलते हैं mini paneer tikka बोलते हैं। चटपटा एकदम लग गया, ज़बरदस्त लग गया खाने के लिए। इस तरह से आपको पूरा लगा देना है। अब आपको पैन में क्या करना ना, नॉन स्टिक का पैन यूज़ कर लीजिए, उसमें हल्का सा जो बटर है इसमें स्प्रेड कर देना है चारों तरफ इस तरह से, ज़्यादा नहीं लगाना है आपको, ठीक है। और एक एक करके आपको स्लो फायर में गैस आपको रखना है, चारों तरफ कढ़ाई में जो आप इस तरह से लगा लेना है। आप बर्थडे पार्टी हो, कोई आपका घर में गेस्ट आए, वीआईपी गेस्ट, अच्छा तरीका से आप इसको बनाइए और प्रेजेंटेशन भी कैसा करना है, क्या सॉस इसका साथ में देना है, हम पूरा ये रेसिपी में बताऊंगा। और इसको आप एक बार ज़रूर बन-, बनाइए घर पर, बहुत ही आपका तारीफ़ करेंगे। और ये बहुत ही ज़बरदस्त है, वीआईपी है और एकदम ज़बरदस्त स्नैक्स है, ठीक है। वीआईपी लोग खाएंगे तो आपके ऊपर खुश हो जाएंगे और बहुत ही तारीफ़ करेंगे। आप देखिए इस तरह से आपको स्लो फायर में क्या करना है ना, इसको चारों तरफ लपेट लपेट के इस तरह से आपको क्या करना है, इसको ग्रिल कर लेना है, ठीक है। और जो मसाला ना ऊपर चिपक जाएगा और खाने के लिए बहुत ही बढ़िया लगेगा। अब इसमें क्या करेंगे आप, थोड़ा सा ऊपर से चाट मसाला भी इसमें ऐड कर दीजिए, हल्का सा चाट मसाला ऐड कीजिए और इसको ग्रीन चटनी के साथ में इसको सर्व कीजिए। ग्रीन चटनी मेरा चैनल में आप जाके देख सकते हैं, ग्रीन चटनी कैसा आपको बनाना है, धनिया पुदीना कितना कितना क्वांटिटी देना है दे के देख लीजिए। अब ये जो प-, mini paneer tikka बनकर रेडी है। अब इसको छोटा छोटा देखिए ग्लास आपको लेना है। अब इसका अंदर में ग्रीन चटनी डालना है और इसको अंदर में इस तरह से रख देना है। रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। फिर मिलेंगे मज़ेदार रेसिपी के साथ में।